पपा एक मिल रुको मैं डिस्मिन लेके आता हूँ पपा रोक यू रहो डाटा स्टील का स्टॉक स्प्लिट हुआ है एक के दस शेर के हिसाब से स्टॉक स्प्लिट पपा इसमें एक कमपनी अपने शेर को तोड़के उसके कुछ हिस्से कर देती है जिससे उसके नमबर उर शेर बढ़ जाते हैं और शेर का प्राइस कम हो जाता है मत्तब अगर आपके पास टाटा स्टील के दस शेर हैं और कमपनी ने स्टॉक स्प्लिट एक से दस रेशो में निकाला तो अब आपके पास सो शेर हो जाएंगे और इसलिए स्टॉक का प्राइस भी दस गुना कम हो जाएगा तो क्या मेरा इंवेस्टमेंट दस गुना कम हो गया? और नहीं पापा, इंवेस्टमेंट वैल्यू तो वही रहेगा आपका टोटल नंबर ओफ शेर्स भी तो बढ़ गए हैं तो इस जमेले में बढ़ती क्यों हैं कामपनियां? सिंपल, स्टॉक की लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए ताकि ज़्यादा ट्रेडर्स और इंवेस्टर्स उस स्टॉक को खरीद सकें अब ये सब ग्यान भी तुझे एडी भी से मिला होगा? आप में ले लो करनो सब्सक्राइब